वन्दे गव मातरम कुछ व्यूवर्स में जरूर से कन्फूजन होगा इस गाये को देखकर वहे इसे राठी का नुमान करेंगे लेकिन ये गाये साइवाल नसल के करेक्टर्स काफी अधिक शो कर रही है इसे साइवाल नसल मेन माना जाएगा हो सकता है इसमें कुछ राठी नसल का मिश्रन आपको देखने से अनुबव हो लेकिन ये साइवाल नसल है नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं फार्म टोक और मैं जैपाल सिंग राठोड हर घर देशी गोवन्स हर खूटे देशी गोवन्स इस मुईम को पूरा करने के लिए आज एक श्यांदार देशी गोवन्स जो अभी कुछ समय में ताजा ब्याने वाली है वे गाए जो सेल के लिए अवेलेबल है आपको दिखा रहा हूं अगर आज आप इस चैनल पर नहे हैं हमारे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जुरूर से कर लें साथी साथ नस्दीक दिएगे बैल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि नोटिफिकेशन भी ऐसे वीडियो की आपको रेगुलर और सबसे पहले मिले चलिए सुरू करते हैं इस गाये के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी दूँगा वीडियो को आप अंतर तक कम्लीट देखिए चोड़ा माथा और छोटे सींग आँखों के चारो तरफ वाइट डिश गेरे देख पा रहे हैं बड़े साइज का हमप है इस गाये में गलकंबल भारी और अडर से और गलकंबल से कनेक्टेड नाभी नाभी वेल शेप्ड है काफी सुन्दर नाभी का शेप है साथी गाये खुद एक हैवी मोडी स्ट्रक्चर की है इसे पवन कुमार जी जो विलेज 19 जेड बोल्डन है पवन कुमार जी के मोबाइल नंबर मैं आपको स्क्रीन पर भी मेंशन कर रहा हूं आप नोट डाउन कर सकते हैं यह नंबर नाइन जीरो फाइव सेवन एट वन फाइव थ्री वन सेवन इन मोबाइल नंबर पर संपर करके और खुद उपस्तित होकर गाये को भली बाती देख परकर खरी सकते हैं कुछ डिटेल जानकारी मैं आपके शेयर कर दूँ यह गाये दूसरे ब्यांत के अंदर है सेकिंड लेक्टेशन में है और ब्याने में लगबग 20 से 25 दिन अभी ड्यू है इन दिनों में अडर काफी तेजी से ग्रोथ करेगा जैसा आप अडर की शेप में देख पा रहे हैं जो यह जोली है यह काफी तेजी से ग्रोथ करेगी और अडर इस गाये का एक बड़े साइज का होने वाला है पुठे की चोड़ाई गाये की बेतरीन है 16 लीटर की दूछ हमता हमें पवन कुमार जी ने बताई है साथ ही इस गाये की कीमत भी आप से शेयर कर दूँ पवन कुमार जी ने 50,000 रुपे 50,000 रुपीज इस गाये के लिए डिमांड की है प्राइज नेगोशेबल है कीमत में बार्गेनिंग चाते हो या ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी और आपकी सीटी की अकोर्टिंग ट्रांसपोर्ट के चार्जिस के बारे में जानकारी čाते हो तो स्क्रीन पर मेंशन किए के नंबर पर संबर कर सकते हैं और या खुद उपस्तीत होकर गाए को बली बाती देक परकर खरीच सकते हैं आसा है वीडियो पसंद आया होगा धन्यवाद दोस्तों